पूर्व क्रिकेटर और एक्टर Salil Ankola की पूर्व पत्नी Parinita Ankola ने रविवार दोपहर फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। अपने मायके गई परिणीति ने उस समय खुदकुशी की जब घर के बाकी लोग एक शादी अटेंड करने गए हुए थे। Pune के सलिसबरी पार्क के गीता कॉलोनी में परिणीति का मायका है, जहां उन्होंने पंखे से लटक कर खुदकुशी कर ली। रात आठ बजे जब परिणीति के घर वाले शादी से लौटे और घर का दरवाजा खोला तो होश फाख्ता हो गए। परिणीति अपने कमरे में पंखे से लटकी मिली। तुरंत पुलिस को घटना की सूचना दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने उनके कमरे से एक सुसाइड नोट भी बरामद किया है, जिसमें परिणीति ने लिखा है कि मैं अपनी जिंदगी से तंग आ चुकी हूं, मेरी मौत के लिए किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराया जाए। Salil Ankola और परिणीति 2011 में ही एक दूसरे से अलग हो चुके हैं, जिसके बाद परिणीति अपने मायके चली आई और तब से वो अपने माता-पिता के साथ ही रह रही थी। पुलिस ने बॉडी को ससून अस्पताल में ऑटोप्सी के लिए भेज दिया है और Salil Ankola से भी संपर्क किया जा रहा है। सादिया समदानी के साथ bureau report, news express, Pune.